Hey guys, आप सभी को जोहार and welcome back to Edy's vlog. Guys, आज हम विशाखापट्टनम Vizag टूर का पहला दिन है हमारा, क्योंकि हम कल शाम को निकले थे और आज करीबन बारह बजे के आसपास निकले। कुछ लोचा हो गया था ट्रैवल को लेके। सो, हम लोग आने वाले थे तो ट्रेन में, पर बस से आए, सो, लेट हो गया। फिर आज जितना भी कवर करना था सब कुछ प्लान चौपट, तो कुछ समय बाकी है अभी, उसी को कुछ यहाँ वहाँ यूटिलाइज कर लेते हैं सोचे। और अभी आए हैं हम लोग RK beach.
R K Beach is one of the most famous tourist location in Visakhapatnam. R K beach को रामाकृष्ण बीच के नाम से भी जाना जाता है और ये नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि बीच के बगल में ही रामाकृष्ण मिशन आश्रम है। ये बीच यहाँ का और एक फेमस लोकेशन डॉल्फिन्स नॉच के ठीक सामने ही है। यहाँ आने के लिए आपको ट्रांसपोर्टेशन का सुविधा इजीली मिल जाएगा। अगर ट्रेन से आते हैं तो विशाखापट्टनम रेलवे स्टेशन आइए और आप बस से भी आ सकते हैं। फ्लाइट से आते हैं तो आपको विशाखापट्टनम इंटरनेशनल एयरपोर्ट आना होगा और वहाँ से बीच की दूरी करीबन सत्रह किलोमीटर है।
तो चलिए गाइज, आपको मैं समंदर का जो लहर है उसके सामने लेके जाता हूँ, उसको सामने से दिखाता हूँ। यहाँ पूरा रेत है, रेत में चलने में थोड़ा मेहनत ज़्यादा लगता है। ये है हम लोग का छोटा समंदर। ओह my God, आप देख सकते हैं यहाँ वेव, कितना शानदार वेव है। और ये है RK beach.
ये है हम लोगों का पार्टनर वगैरह। मनीषा दी से हाय। अमृत रुको रुको रुको, तुम नहीं दिख रहा। हाँ आप ही आ गए हो फ्रेम में। हाँ, और ये हम लोग का मॉडल जो कि फोटो शूट कर रहा है अभी। वीडियो करेगा फोटो खींचेगा बोलो। तो यहाँ पे आने से आपको ऐसे फोटोग्राफर्स मिल जाएंगे जो कि कितने लेते हैं एक फोटो का? ट्वेंटी रुपीज, और मोबाइल में ट्रांसफर कर देंगे ना। तो ऐसे आपका आपके पास अगर डिवाइस वगैरह नहीं है तो यहाँ पे आके बिंदास फोटो खिंचा के अपना फोटो ले सकते हैं। और कुछ तुम्हें फोटो खिंचाना है? जो कि हम लोग जो होटल लिए हैं उस होटल से यहाँ तक का डिस्टेंस बोले तो आठ या सात किलोमीटर के अंदर है। और हम लोग खुद मतलब ऑटो से आए हैं, कोई टूर पैकेज का आज कुछ नहीं है। हम लोग का आज का जो टूर पैकेज था उसको हम कल कल के लिए पोस्टपोन कर चुके हैं। तो ये सोचे कि ये जो बीच है ये हमारे होटल के सामने है, तो यहाँ घूम लेते हैं, आज का जो टाइम है वो स्पेंड कर लेते हैं। तो गाइज़ अगर आप यहाँ पे नहाना चाहते हैं समंदर पे तो उसके लिए भी कुछ व्यवस्था है यहाँ पे। एक्चुअली ड्रेसिंग चेंज के लिए कोई रूम नहीं है यहाँ पे, जो टॉयलेट है उसी को ड्रेसिंग चेंज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दस बीस रुपया कुछ लेते हैं और आप वहाँ पे ड्रेस चेंज करके नहा सकते हैं या फिर नहा के ड्रेस ड्रेस चेंज कर सकते हैं। अगर इस इस, इस बीच में आने का एक्सपीरियंस अगर मुझे कोई पूछे तो पहली बात तो ये कि मैं इसको किसी के साथ कंपेयर नहीं कर सकता, क्योंकि मैं इससे पहले कहीं बीच पे गया ही नहीं, समंदर देखा ही नहीं, आज पहली बार देख रहा हूँ। और बेसिकली यहाँ का जो एनवायरनमेंट है बहुत ही अमेजिंग है। यहाँ का जो सी का वेव्स वगैरह है बहुत ही प्यारा है। और यहाँ पे आपको क्या बोलते हैं कि थोड़ा चीप रेट में आपको बीच का जो मज़ा लेना है वो ले सकते हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन का आप देखें तो यहाँ पे जो विशाखापट्टनम जंक्शन है सामने ही है, करीबन आठ किलोमीटर के दायरे में है। तो वहाँ से आप अगर ऑटो वगैरह में आते हैं तो आपको सौ डेढ़ सौ का फेयर पड़ता है। तो उस हिसाब से अगर देखें तो ये काफ़ी ही आ, मतलब इजीली आ सकते हैं आप यहाँ पे और सस्ते में घूम के जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो स्टॉल्स वगैरह है काफ़ी सस्ता है। और अगर हम मैं कभी गोवा गया नहीं, फिर भी थोड़ा कुछ जो पता है, गोवा में हम जाते हैं तो वहाँ पे एक्सपेंसिव होता है, तो उसी मज़ा अगर आप यहाँ ले सकते हैं। गोवा की बात अलग है, वो मानते हैं, चलो ठीक है, पर यहाँ भी आ सकते हैं तो आपको सेम वही आनंद मिलेगा, कोई जगह का वो मतलब नहीं है, आ सकते हैं आप। तो वीडियो पे बने रहिए, Edy's vlog को इसी तरह से लव प्यार देते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए और अच्छा लगे वीडियो तो लाइक शेयर करते रहिए। तो चलिए आपको बीच का एक सिनेमेटिक शूट दिखा देते हैं।